Hello guys, this is Sachin Chauhan and welcome back to the another video. Guys, जैसे एज वी ऑल नो कि लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया सत्रह मई तक, तो आप चिंता मत कीजिए, मैं और कंटेंट बनाऊंगा ताकि आप सब बोर ना हो। सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों हमें अपनी photographs कभी डिलीट क्यों नहीं करनी चाहिए। तो मैं आपको ये इसका आंसर करूंगा कि never delete your photographs. So guys, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वन मोर थिंग गाइस, मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो थैंक यू सो मच पहले ही एडवांस में। तो आप और शेयर कीजिए वीडियो ताकि और जल्दी हो जाए। So without time waste let's start the video. So guys, कभी भी हमें अपनी फोटोग्राफ डिलीट नहीं करनी चाहिए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, तो ध्यान से सुनिए इस पॉइंट को। देखिए गाइस, जब भी आप शूट करने निकलते हैं या आप फोटोग्राफ खींचने निकलते हैं तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो इन्वेस्ट होती हैं। सबसे पहले आपका वैल्यू ऑफ टाइम, ठीक है, आपका टाइम इन्वेस्ट होता है, आपका मनी इन्वेस्ट होता है, रिसोर्सेज, ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें और मेहनत लगती है वो अलग, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें इन्वेस्ट करते हैं आप किसी भी एक फोटोग्राफ को क्लिक करने में, ठीक है। तो उसको कभी भी डिलीट मत कीजिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आप जानते हैं उस फोटोग्राफ की वैल्यू क्या है, ठीक है, दूसरे नहीं जानते इतना। हो सकता है आपको बहुत नॉर्मल photographs मिली है, लेकिन मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि उनको भी डिलीट मत कीजिए, क्योंकि वो आपकी एक जर्नी का पार्ट है। आपको नहीं पता कौन सी फोटोग्राफ कब किसके क्या काम आ जाए। तो इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप कितनी अच्छी फोटोग्राफ खींच रहे हैं, इंपॉर्टेंट ये है कि आप कंसिस्टेंसी से खींच रहे हैं और धीरे धीरे आप इंप्रूव कर रहे हैं, तो आप एक जर्नी बनाते जा रहे हैं, ठीक है। हो सकता है आपने किसी जगह फोटोग्राफ जाके क्लिक करी हो और कल को वहाँ पे कुछ क्राइसिस हो जाए, कुछ हो जाए, तो आपने तो सिर्फ एज ए नॉर्मल क्लिक करी थी, लेकिन वो उन photographs का उसके बाद जाके वैल्यू है, ठीक है, उन photographs की। देखिए, जैसे रघु राय सर ने पुराने ज़माने में जो फोटोग्राफ क्लिक करी, मतलब पहले हुमायूं टॉम की वो, तो वो उनको अच्छा लगा, उन्होंने इसलिए क्लिक करी, लेकिन अब उनका बहुत ज़्यादा वैल्यू है क्योंकि वो चेंज हो चुकी हैं। गाइस, चेंज जो है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है हमारे वर्ल्ड में, ठीक है। तो हर फोटोग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा कि किसी भी फोटोग्राफ को डिलीट मत कीजिए। अगर आप मान लीजिए आप दो हज़ार दस में ताजमहल गए, ठीक है, और उसके बाद आप दो हज़ार बीस में गए, दो हज़ार दस की फोटोग्राफ इतनी कुछ खास नहीं आई, तो आपने कहा यार इन्हें डिलीट कर देता हूँ। नहीं, ऐसा मत कीजिए। उसी से पता चलता है कि किस तरीके से चेंज हुआ है ताजमहल दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार बीस तक। तो वो सारी की सारी फोटोग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस, आजकल चीज़ें बहुत जल्दी फास्टली चेंज हो रही हैं, इसलिए अपनी किसी भी फोटोग्राफ को डिलीट करना बेवकूफ़ी है, क्योंकि जस्ट बिकॉज ऑफ आप डिजिटल यूज़ कर रहे हैं, आप खुद सोचिए, अगर आप फिल्म यूज़ करते हैं, आप रोल यूज़ करते, तो आप कोई भी फोटोग्राफ नहीं मिटा, आप ये थोड़ी अपना जो रोल है वो फाड़ के, आप फाड़ का मतलब उसे कट करके फेंक देंगे, ठीक है, नहीं, आप उसको रखेंगे। तो जस्ट बिकॉज ऑफ हम डिजिटल यूज़ करने लगे हैं इसलिए हम डिलीट कर देते हैं, हम देख लेते हैं, तो उसको मिसयूज़ मत कीजिए। आप कोई भी फोटोग्राफ क्लिक कर रहे हैं उसे अपने पास रखिए, उसे देखिए।
हो सकता है वो आपको आज पसंद आए, हो सकता है वो आपको छः महीने बाद, एक साल बाद पसंद आए, तो उसे हमेशा सेव करके रखिए, उसे कभी भी डिलीट मत कीजिए। और डिलीट अगर आप कर भी रहे हैं तो बहुत सोच समझ के डिलीट करिए कि यार ये करना सही है या नहीं है, क्योंकि आज जो आप फोटोग्राफ खींच रहे हैं, ठीक है, चाहे वो नॉर्मल फोटोग्राफ है, इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन अगर वो इन फ्यूचर एक्सटिंक्ट होने वाले हैं या एंडेंजर्ड आने वाली है, वो पर्टिकुलर जो चीज़ है जो भी आप खींच रहे हैं, ठीक है, तो उस फोटोग्राफ की बहुत ज़्यादा वैल्यू होगी, ठीक है। तो बहुत सोचिए समझिए अपनी फोटोग्राफ पे जब भी आप डिलीट कर रहे हैं, मैं पहले तो बोलूँगा कि आप डिलीट मत कीजिए, मगर आपको फिर भी लगता है कि यार ये कुछ काम की नहीं, फिर भी एक बार सोचिए कि यार ये सच्ची में मुझे डिलीट करनी चाहिए या नहीं, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गाइस मैंने एक प्रोजेक्ट शूट किया था बहरूपिया आर्टिस्ट का, ठीक है, और वो मैं जो 2018 के अराउंड में मैंने शूट किया था और मैंने सोचा 2019 में भी होगा, बट वो अब होता ही नहीं है, ठीक है। तो अब वो उन उन photographs की अब मेरे लिए बहुत वैल्यू है कि मैंने कि यार बहुत सारी फोटोग्राफ अच्छी नहीं आई, बट मैंने कुछ डिलीट नहीं किया, सब कुछ अपने पास रखा हुआ है। तो आप कभी भी कोई भी फोटोग्राफ अपनी डिलीट मत कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप कोई भी फोटोग्राफ खींचने क्लिक करने जाने, जैसे मैंने आपको बताया आपका वैल्यू ऑफ टाइम इन्वेस्ट हो रहा है, रिसोर्सेज, मेहनत, सब चीज़ें लग रही हैं और आप एक इमोशनल अटैच हो उस चीज़ के साथ। So never delete your photographs. I hope guys आपको um, मेरा जो पॉइंट है वो क्लियर हो गया वो आपके माइंड में कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं मेरा वीडियो कैसा लगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching guys.